राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ aalu bhujiya की एक आसान सी रेसिपी। अच्छा, मेरी सबसे ज़्यादा कोशिश ये रहती है कि मैं अपने बच्चों को मार्केट की चीज़ों से, दुकान की चीज़ों से और नॉर्मली जो पैकिंग की चीज़ें होती है उनसे बचा सकूँ। इसी वजह से मैं नई नई चीज़ें अपने घर में बनाते रहती हूँ, प्रैक्टिकल भी करती रहती हूँ। अब ये जो aalu bhujiya आप देख रहे हैं इसको मैंने घर पर ही बनाया है और ये मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब aalu bhujiya वो बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है। तो मैंने सोचा चलिए मैं तो इसको घर पे बना लेती हूँ, तो रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ और बेटे के लिए aalu bhujiya बना देती हूँ। तो करीब मैं यहाँ पर 250 ग्राम के जितना बेसन का इस्तेमाल करूँगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक आलू उबला हुआ ले लिया है। सब्जी के लिए बनाए थे ना, मतलब उबाले थे, तो उसी में से एक मीडियम से साइज़ का आलू मैंने ले लिया था। और उसके बाद ये मैंने कद्दूकस लिया है। कद्दूकस में जो सबसे छोटे वाले दांते होते हैं उसी तरफ से आलू को कस लेना है। आलू के बिल्कुल भी चंक्स नहीं रहने चाहिए, क्योंकि ये जो aalu bhujiya बनाई जाती है बहुत ही बारीक बनाई जाती है, नहीं तो फिर मशीन अच्छे से चलेगी नहीं। तो जितना हो सके आप इसको बारीक करके ले, चाहे तो आप इसको मिक्सी में भी एकदम से बारीक सा कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने टेस्ट के हिसाब से या तीन चौथाई चम्मच के जितना नमक डाला। अब मुझे भुजिया में कलर ऐसा ही देना है जैसे नॉर्मल मार्केट में आता है, तो वो हल्दी से नहीं आएगा, बस एक पिंच के जितना येलो वाला फूड कलर डाल दिया, जिसको केसरी कलर भी डाल बोला जाता है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है हींग। हींग थोड़ा सा मैंने ज़्यादा डाला है और हल्का सा स्पाइसनेस दे, देते हुए मैंने डाला है यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर। और यहाँ पर मैंने डाल दिया है बेसन। तो 200 से 250 ग्राम के जितना आपका बेसन यहाँ पर चला जाएगा और 3 से 4 टीस्पून के जितना हमें यहाँ पर सरसों का तेल डाल लेना है। आप चाहे तो यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट मैं इसको बना रही हूँ एकदम हेल्दी वर्जन में और सरसों के तेल का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है, ठीक है ना। उसके बाद पहले आलू और बेसन को अच्छे से कर देना है मिक्स, जब तक इसे ना देखिए इस तरीके से मुट्ठे सी ना बनने लगे। मतलब ये काम हमें पानी डालने से पहले ही करना है। इसको जितना हो सके रगड़ते रहिए 3 से 4 मिनट के लिए। तो अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। यहाँ पर हम पानी डालेंगे, ऐसे नहीं डालेंगे जैसे नॉर्मल हम आटा लगाते हैं उठा के पानी पटक देते हैं उसमें खूब सारा। हम यहाँ पर मुट्ठियों में पानी लेंगे, मतलब हमें इसका एक ऐसा डो बनाना है ना तो वो बहुत ज़्यादा थिक हो और ना ही बहुत ज़्यादा वो सॉफ्ट हो। तो कहने का मतलब ये है थोड़ा थोड़ा आप पानी लेते जाइए और अच्छे से इसको जो है मलते जाइए। अब हमने यहाँ पर उबले हुए आलू का इस्तेमाल भी किया है ना, तो पानी यहाँ पर ना कम ही लगेगा और जितना आप इसको मसलोगे उतना ये सॉफ्ट होता चला जाएगा। तो सॉफ्ट सा डो लगा के जैसे मैंने तैयार कर लिया है, चाहे तो आप रेस्ट पे छोड़ दो इसको 8-10 मिनट के लिए या फिर साथ के साथ ही काम कर लो। तो ये मैंने इसको 3-4 हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। सबसे पहले यहाँ पर कढ़ाई रख देते हैं। तो जब तक कढ़ाई में हमारा तेल गर्म होगा, बाकी जो हमारा आटा है ना वो बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो जाएगा। मैं इसको बना रही हूँ सरसों के तेल में, आप चाहे तो रिफाइंड में भी बना सकते हैं।
बट जैसे कि मैंने बोला है, ज़्यादा करके मैं पकवान ना सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। सरसों के तेल में बनाए गए पकवान का कलर थोड़ा डार्क हो जाता है। अब मैं आपको बता रही हूँ जो हमें aalu bhujiya बनानी है वो किस तरीके से बनानी है। तो मैंने तो यहाँ पर ये नमकीन बनाई हुई बनाने के लिए मशीन ला रखी है और इसमें ये तीन तवे होते हैं जो कि बेसन सेल और भुजिया के लिए आते हैं स्पेशली। तो इसमें से जौन से साइज़ की आपको भुजिया बनानी है वो तवा आप ले लीजिए। तो मैं यहाँ पर ये मीडियम वाला तवा ले लेती हूँ, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर पाँच सात मिनट का टाइम मिल चुका है, डो अच्छे से तैयार हो चुका है। तो जैसे मीडियम सी साइज़ का तवा है, आज इसको मैं चलाने का तरीका भी आपको बताऊंगी। आपके काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि दीदी इसको चलाना बताओ, हमसे चलती नहीं है। जैसे मीडियम साइज़ का तवा लिया, सबसे पहले हमने उसी को सेट कर लिया है। इस मशीन को मैंने तेल से हल्का सा ग्रीस भी कर लिया था। उसके बाद यहाँ पर जो ये बेसन है कुछ इस तरीके से डाल देते हैं। और जैसे हमने ये बेसन डाल दिया है, एकदम ऊपर तक नहीं भरेंगे। और आप ये मशीन देख रहे हो ना, इसके ऊपर ये एक कटका सा होता है, आप इसको दबाव रखोगे तो ये काम करेगी, जैसे ऊपर नीचे को काम करती है। अगर आप इसको छोड़ दोगे तो ये काम नहीं करेगी। तो इसको दबा के रखना है और उसको ऊपर नीचे को कर लेना है और इसको अच्छे से सेट कर देना है। तो देखिए जैसे मैंने इसको सेट कर दिया है, अच्छे से टाइट करके करेंगे, मतलब ऐसा नहीं है थोड़ी बहुत खुली सी रह गई, फिर ना क्या टूटने का भी डर रहता है, बैलेंस बिगड़ जाता है ना मशीन का। और ये जो आप हत्ता देख रहे हैं, इसको जब आप इस तरीके से करोगे, जो ये besan ki sev है ये नीचे की तरफ आपको नजर आएंगी। देखिए तो चलिए मशीन भी हमारी तैयार हो चुकी है और तेल भी हमारा तैयार हो चुका है। तेल का टेम्परेचर जब मीडियम टू हाई के बीच में रहेगा, हम इस तरीके से ये सेल यहाँ पर तोड़ देंगे। अच्छा, जैसे एकदम बारीक वाले तवे में यानी मीडियम से तवे में ये सेल बन रही है तो आटे को बहुत ज़्यादा थिक ना रखिएगा, हल्का सॉफ्ट ही रखिएगा, नहीं तो सेल बनने में ना दिक्कत आती है। अब जैसे आपने तेल के अंदर इस सेल को डाल दिया है, इसको आपको कम से कम आ, ऐसा मान सकते हो पचास से साठ सेकंड यानी कि एक मिनट के लिए तो टच नहीं करना है। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई के बीच में रखना है। और जब आपको ऐसा लगे कि इसमें बबल्स आने बंद हो चुके हैं, इसको एक बार ही पलट देना है और करीब आधा या एक मिनट के लिए फिर से सेक लेना है, ठीक है ना। और जब इसके बबल्स आने बंद हो जाए और तैर के ऊपर आने लगे, इसको आपको निकाल देना है। तो यहाँ पर देखिए आप अपने हिसाब से ये सेल डाल सकते हैं, या तेल के हिसाब से डालोगे ज़्यादा सही रहेगा। बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो गुच्छे से भी बन सकते हैं, मतलब चिपक भी सकती है। वैसे चिपकती तो नहीं है, लेकिन फिर भी अपनी सेफ्टी के लिए इतना ही आप यहाँ पर सेल की क्वांटिटी को डालें जितना मतलब कि कंफर्टेबल रहे।
तो यहाँ पर देखिए इतने से बेसन से करीब 200-250 ग्राम के जितना ये बेसन था, यहाँ पर पाँच घेरे बन के तैयार हो चुके हैं। लास्ट में आके मैंने मशीन को खोल दिया है और इसमें थोड़ा सा ना बेसन सा चिपका रह जाता है और इसको हम निकाल लेते हैं और इसके ना छोटे छोटे से इसी तरीके से मतलब लंबे से गट्टे से बना के तैयार कर लेंगे। मार्केट से नमकीन लेके आते हैं, उसमें निकलते हैं ना मोटे मोटे से जो गट्टे से निकलते हैं, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो वो भी ना ऐसा ही करते हैं, थोड़े बहुत जो बेसन रह जाते हैं ना तो मोटे मोटे गट्टे से बना के फ्राई करके डाल देते हैं। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको बनाने के बाद मुझे बहुत खुशी मिलती है, पता नहीं क्यों, मतलब मुझे ऐसा लगता है चलिए कुछ अच्छा ही कर लिया है, मतलब बच्चे दुकान की चीज़ों से बच गए हैं। तो यहाँ पर ये चार से पाँच घेरे बन के तैयार हुए हैं। कहने का मतलब ये है कि काफ़ी सारी हमारी नमकीन बन के तैयार हो चुकी है। अब आप ही लगा सकते हो दो सौ ढाई सौ ग्राम बेसन कितने का आ जाता होगा। नॉर्मली अस्सी नब्बे रुपये किलो आता है, तो बीस से ज़्यादा से ज़्यादा बाईस रुपये का या पच्चीस रुपये का बेसन आ जाता होगा आपका, ठीक है। पच्चीस रुपये का मान लेते हैं हमने बेसन ले लिया है इसमें, और एक छोटा सा साइज का हमने आलू डाल लिया, वो एक दो रुपये का वो आलू पड़ता है। और बस उसके बाद क्या डाला, हल्का सा तेल डाल दिया है और बस इसमें थोड़ा सा मिर्च और नमक डाला है। और क्या डाला है हमने इसमें, कुछ भी नहीं डाला है। मेरे ख्याल से इसमें तीस रुपये का भी खर्चा नहीं आया है। या ऐसा लगा सकते हो, चलो तेल भी हमने डाला है, हाल तो बच ही जाता है हमारा तेल, फिर भी अगर लगाओ आप इसमें तो ओनली तीस से चालीस रुपये का खर्चा आता है। और मुझे ऐसा लगता है यो आ, आधा किलो से तो ज़्यादा ही नमकीन बन के तैयार हुई है, पौना किलो के जितनी ये नमकीन बन के तैयार हो गई थी। अब नॉर्मली अगर आप मार्केट से लेने जाओगे नमकीन तो आप देख सकते हो कितनी महँगी पड़ती है। तो आप भी इस नमकीन को काफ़ी सस्ते में और एकदम आसान तरीके से अपने घर में बना के रख सकते हो। कोई त्यौहार आते हैं उनमें भी बना के मतलब रख सकते हो, गेस्ट आते हैं ना घर पे तो अचानक से दुकान की तरफ भागना पड़ता है। और हाँ, खासकर अगर अपने बच्चों को पैकिंग की और मार्केट की चीज़ों से बचाना चाहते हो तो इस तरीके की चीज़ों को आप अपने घर में अभी से बनाना शुरू कर दीजिए। जब से मैंने ये चीज़ें अपने घर में बनानी शुरू की है तो मेरे बच्चे कभी-कभी लाते तो हैं दुकान की, लेकिन इतनी नहीं है जैसे पहले रोज़ की रोज़ लाते थे। अब कभी महीने में दस दिन में थोड़ा बहुत आठ दस रुपये का बीस रुपये का खा लिया तो मैं बोल नहीं सकती हूँ। एयर टाइट कंटेनर में इसको रखना है, नहीं तो ये सील जाती है।